जैसिक रिशञ दोस्तों कैसे हैं मैं स्मुष्टियां बहुत एच्छे होंगे और आपको बहुत शुप कामना है अने वाले नवरात्र के लिए देखे अभी prepare आ तो इन नवरात्र में आप क्या उपाई करें जिससे कि आपको मा अच्छे से प्रसन हो जाए और आपके सारे रोग शोग दो और आपके अलक्षमी दरिदरता ये सब दूर हो जाए तो इसके लिए आपको बहुत चोटा सा उपाई करना है दोस्तों इन दिनों काशी फल चोटा सार उसको मंदिर में दान देजिए तो यह हमारे जो है लाल किताब के उपाई है वैसे तो दोस्तों बहुत अच्छे उपाई हैं और आपको एक और क्या करना है इसके साथ ही अगर कोई बहुत लंबे समय से बिमार है तो आप उस पर जब दुर्गा की स्थापना कर रखे जा करके मातस से मातां चुआ करके टच करके एक सिक्षा डेली वहां पर रख दिया करें एक डेली सिक्षा रखा हुआ आप इसको दे किसी भी सफ्काई कर्मी को आप δेख सकते हैं वो नहीं को तक है शच्छाइब कर देद यहां आप अगर कोई बहुत ज़्याद बिमार रहता है तो आप उसके सराने एक ग्लास दूद रखती जिए एक छोटा ग्लास दूद रखें जो इतना छोटा ग्लास होता है उसमें डाल करके दूद रखें पच्छा दूद और उसको उसके बाद सुबह उठकर के मॉर्णिंग में उस दूद को आप किसी भी नौक को पिला दीजे तीरे दीरे ऐसा आप करेंगे पूरे नवरात्र करेंगे तो नवरात्र में ही नौ दिन में बिलकुत स्वस्थ हो जाएंगे और अपने काम पर वापस चले जाएंगे तो आपको यह चमतकारी उपाई जो हैं बहुत और जो हम जवारे बोते हैं यानि की जौ से बोते हैं मातागे नौवरात्र में जवारे जवारों को आप निकाल लीजिए उसमें से और उनको पीस लीजिए पीस करके उन जवारों को और घर के सद्दस्यों को सभी को थोड़ा थोड़ा उसका जो है पानी में उसको गोल कर और उसका जो रस टाइब का होगा उसे सब को पिला दीजिए देखिए आप कितनी जल्दी स्वस्त होते हैं अगर आपको कोई 90 समय से बिमारी है तो वह आपकी चली जाएगी और आप बिल्कुल स्वस्त हो जाएगे तो दोस्तों यह बहुत आसान और बहुत अच्छे इक का नाडियल को आप अलग से रहते हैं और नाड यह लेकर आए लेकर आएगा और उसको डाइबिटेस हो जाती है कभी उसको हाइब नहीं प्रॉब्लम्स और उसको और निया कभी बहुत सारी बिमारे या मिर्गी वगएर भी आती है तो इस तरह की लोगों को आप दे सकते हैं उसको आप रख लीजिए नारियल को और नारियल को उनके सिराने से उतार करके आपको सेवन टाइम्स उतारना है और उतार करके उसको यानि कि सिक्स टाइम स सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करें अगर आप करते हैं दोस्तों तो यह बहुत ही आसान और स्वाश्टिक उपाय और सब्सक्राइब में ज्ञाने नियुक्त को परेब करें करें अधर करें इस तरह से आप देखेंगे कि हमें यंद नवरात्र में क्या करना चाहिए क्या नेरे तो हर बार में नहीं ने विदियोस लेकर आपके सम Cyrus रहती हूं तो दोस्तों इसी की सात में आपके साथ इस विदियो में विधा लेना चाहूंगी जैशरी किस्ना दोस्तों ज्यमातद की